तो फिल्म की शुरुआत होती है एक बरफीले इलाके से जहां पर एक होटल में पार्टी चल रही थी वही पर हमें गौर्वर्मेंट ओफिसर दिखाया जाता है जिसके पीछे माइशिक्स नामें एक कमपनी के कुछ एजेंट्स थी जो उसे पकड़ना चाहते थी द्रंसल उस ओफिसर की पास इनकी कमपनी की कुछ पूफिया जनधारी थी एमेशिक्स के एजेंट्स जिसमें एक एजेंट का नाम पार्ट कर होता है वो अपनी एक पीमिल एजेंट की साथ उस पार्टी में उस गौर्वर्मेंट ओफिसर को पकड़ने आया था यही पर इनके टीम में एक और लड़की होती है जिसका नाम स्टोन था वो इनकी कमपनी की बहुत बड़ी हैक्तर होती है अब स्टोन पार्टी में मैनेजर का फून चोरी करके पार्टी में अपने एजेंट्स के नाम डाल देती हैं जिस्से वो पार्टी में अब आ जा सकती थे तबी वहाँ पर स्ट्रीन पर यूएस गौर्टी की कुछ कुफ्टे वीडियोस चलने रगती हैं जिने सब वहाँ पर देखने लगी थी तबी वहाँ पर पार्कर की एजेंट उस गौर्टी में अफिसर को पकरने की कोशिश करती हैं मगर तबी स्ट्रीन वहीं पर रुख गए वो पने एरपोर्टी निकाल कर किसी एजेंट से बात करने लगती हैं जो उसे वो रास्ता बताने वाला था जहां पर पार्कर उस गौर्टी अफिसर को ले कर गया था वो एजेंट जो स्टोन से बात दे रहा था वो एक सूपर कम्प्यूटर के पास खड़ा होकर स्टोन को देख सकता था और स्टोन के आसपास की चीजों के बारे में भी बता सकता था ये सोपर कम्पीटर इतना स्मार्ट था कि सारे दुनिया का डेटा अपने पास डगता था यहां तक कि हरेकी जनकारी को भी और तो और ये फ्यूचर भी बता सकता था कि आने वरे वक्त में क्या हो सकता है द्रेसल स्टोन एक दूस्ती कमपनी की भी एजेंट थी और M.I.6 के साथ भी काम किया करती थी जिसका मतलब कि M.I.6 के लोगों को स्टोन की असली रुप के बारे में नहीं पता था कि वो हमारी लवा किसी और के साथ दिये अब वो एजेंट जिससे स्टोन बात करे थी वो उसे एक पेरेशूट दिखाता है जिसके मतलब स्टोन वहां तक पहुँ जाती है जहांपर पालकर उस गौर्मेंट आफिसर को लेकर गया था वहां कुछ गुंडे भी थी जिनका स्टोन बड़ी बहादरी से मकाबला करती है जब उसकी बाकी M.I.6 की टेम आती है तब तक उस गौर्मेंट आफिसर ने जहर खाकर अपनी चाह लेनी थी अब ये सबी अपनी आफिस पे पहुँचते है जहांपर स्टोन वह उसको हैकर लड़की के बारे में बताती है जिसमें होटल में फुफ्या वीडियो चला दी थी स्टोन कहती है उसके पास कोई तो ऐसी जनकारी है जिसके बारे में हमें पता करना चाहिए पर उनका बुस मना कर देता है और कहता है कि अपने काम पर दिहान दो पर अब स्टोन पारकर और बाकी टेम के लोग एक होटल में जाते हैं पार्टी के ने जहां पर वो उसी हैकर लड़की के बारे में बात करते हैं यहां स्टोन के टीम मेंबर्स का यह कहना था कि शायद वो हैकर लड़की उन एडिर्स के टीम में काम कर रही है उनकी साथ मिली हुई है जो हमारे किलाव है पर ये लोग इस बात को नहीं जाते थे कि उस टीम के साथ टोन भी काम कर रही है अग अगले सुबह स्टोन अपने दूसरे आफिस जाती है उसकी इस कंपनी का नाम चार्टर कंपनी था यहाँ पर आकर स्टोन अपने बाकेटी मेमर से मिलती है वहांपर चार्टर कमपनी की बोस भी ती यह सबी भी उसी हैकर लड़की के बारे में बात कह रहे थी क्युकिए इनकी सारी कोफ्या कब्रे उससे पहले से ही पता होती थी यहाँ पर एक एज़न जो हर गड़ों की मदद क्या करता था बताता है ये उस हैकर लड़की का नाम किया है और ये इंडिया में रहती है इसने एक जहीन आत्मी जो एजेंट है उसे कम्पूटर की हैकिंग को सीखा था मगर अब वो दोनों एक दूसरे से बात नहीं करती ये सारी जन्वकारी वो एजेंट अपने सूपर कम्पूटर की मदद से निकालता है जिस कम्पूटर का नाम हार्ट है अब चार्टर कम्पनी की बोस कहती है कि हम किया कि सारे मालूमाद MI6 को पुंचा देंगी जिसके बाद तो हम स्टॉन उससे पकर लेना मगर ये प्लैन स्टॉन को ठीक नहीं लग रहा था पर स्टॉन की बोस और एजेंट डॉनल स्टॉन को हार्ट केरिक कम्पूटर पर ब्रोसर करने का कहती है अगले सुबा स्टॉन को MI6 का एक एजेंट कॉल करता है और बताता है कि कर सुबा हमें जर्मनी जाना है क्योंकि हमें किया यानि हैके लड़की के बारे भी कुछ जानकारी मिली है इसलिए हम स्टॉन पारकर और इनके दो और साथी जर्मनी के लिए निकल जाती है वहाँ पहुंचकर होटल में जब ये डास और मस्ती कह रहे थी कि तब भी वहाँ पर कुछ गुंड़े आ जाती है जिन्होंने इन पर हमला कर दिया था उस हमले की वज़ें से पारकर भी होश हो गया था उसके बाकी के दो एजेंट्स उन गुंड़ का मकाबला करने लगते हैं मगर स्टोन अपनी MI6 के टीम को ऐसे खत्रे में छोड़कर नहीं जाना चाती थी इसलिए वो अब उन गुंड़ का मकाबला करती है वो उन गुंड़ को बहुत इशांदार तरीके से मार रही थी जब उसके दूसरी एजेंट्स स्टोन को ऐसे लड़ते हुए देख दे तो वो हैरान हो जाती है क्योंकि उनकी नज़रों में तो स्टोन सिर्फ एक हैकरी थी ऐसे लड़ाय करते हुए उन्होंने इसे पहली बार देखा था अब चारों वहां से एक ट्रॉक में बैठकर निकल जाती है स्टोन जो कि ट्रॉक को चला रही थी वो बहुत ही अच्छे तरीके से अपनी टीम को बचा कर ले आई थी ये चारों एकमेफू जगा पर पहुन जाती है जहां पर अब स्टोन की फीमेल एजेंट कहती है कि तुम आकर कौन हो स्टोन ऐसी मने तुमें पहले बार देखा है तुमें हमें अपनी अस्तित के बारे में बताना ही होगा स्टोन के पास भी और को रास्तन नहीं था इसलिए वो अब इन लोगों को अपनी सचाई बताती है कि मैं चार्टर कमपनी के लिए भी काम करती हूँ तब ही वहाँ पर पार्कर अपनी गर निकालता है और अपने बागी दोनों एजेट्स को मार देता है ये देकर स्टोन काफी हैरान हो गई थी और डर बेचाती है वो पार्कर से पूछती है कि तुमने ये सब क्यों किया तब यहाँ पर हमें पता चलता है कि पार्कर और किया हैकर लड़की दोनों आपस में मिले हुए है वो दोनों सूपर कम्पूटर हार्ट को हासल करना चाते थे Parker स्टोन से कहता है कि तुम्हें अपने फैसले सूपर कम्प्पूटर के मताबिक लेने चाहिए ना कि अपने मरजी से अगर तुम्हारी कम्पनी की एजर्ट्स ने कहा था कि यहां से भाग जाऊ तो तो महाँ से क्यों नहीं बागी और इन दुनों को क्यों बचाया इतना कहकर वो स्टोन पर हमला कर देता है और परलाइस करने वाड़ा ड्रग दे देता है जिससे स्टोन अप अपने हाथ पाउं नहीं ही ला सकी थी मगर वो उसे मारता नहीं तुकि वो हार्ट की लोकेशन का पता करना चाहता था और जिस government officer को हमने शुरू में देखा था उसे भी पारकर नहीं हमारा था वो बताता है जब मैंने उससे heart के location के बारे में पूछा तो उसने मुझे कुछ नहीं बताया और वो stone के साथ एक tracker device को लगा दीता है ताकि जब भी stone के team के लोग उसे बचाने यहां आएं तो उसे heart के बारे में पता जल जाए कि वो कहां पर है क्योंकि heart को द्रैसल charter company ने डिजाइन किया था उसके साथ एक ऐचे device थी जिसको computer के साथ लगा कर पुरी दुनिया की data के बारे में पता कर सकती थी और जो heart को कंट्रोल करता था वो ही बुल दुनिया को कंट्रोल कर सकता था इसलिए पार्कर हार्ट के पीछे बढ़ा था पर कुछ तरके बार charter की team आकर stone को बचा कर अपने साथ ली जाती है वहाँ पर उने पता चलता है कि उनके computers को किसीने है कर लिया था मगर कुछ तरके बादे charter की agents नहीं ठीक भी कर लिया था stone भी ठीक हो गई थी उस पर से drug का नशा उतर गया था जो पार्कर ने उसे दिया था वो अपने अंदर से उस tracker device को भी निकाल कर तोड़ दी थी जो पार्कर नहीं उसके अंदर लगाई थी एक agent ने को बताता है कि किसी ने हमारे systems को हैक कर लिया था ताकि वो heart तक हों सकी मगर वो अब बिल्कुल महफूस है उसे एक locker में रखा हुआ है जो एक balloon यने गुबारे की shape का है जो हमारे जमीन से 40,000 feet की बुलंदी पर महफूस है और अब वो साउथ अफरीका की तरफ जाने वाला है चार्टर कंपनी की बोस स्टोन से कहती है कि मैं तुम्हें अब काम पर नहीं रख सकती तुम्हें अरान की जरूरत है और तुमने हमारे प्लैन के मताबिक काम नहीं किया वरना आज तुम्हारे टीम MI6 की एजर्स दिंदा होते और वो ये भी कहती है कि तुम इतने वक्ते पार्गर के साथ काम कर रही थी तुम्हें ज़रा भी अंदाजा नहीं हुआ कि वो कैसा है उसकी सचाई का पता नहीं चला स्टोन को भी गुसा आ गया था इसलिए वो अपने गार्ड को वही फैटती है और चलेगी स्टोन जब बस में जा रही थी तो उसकी पास क्या की कॉल आती है जो से कहती है कि है ओ माई कॉड तुम्हारे टीम को तुम्हें काम सरी निकालना चाहिए था उदर चार्टर की बस अपने बाके टीम से मिलती है जहां पर वो से पताती है कि जब हम हार्ड ए-ाई को बना रहे थी तो हमारी टीम में पार्कर भी शामिल था और जब चार्टर कंपरी में एक जवा पर बॉम गिराया था जहां पर एक देशत गड़ था तो उस वक्त उस जबापर पर्कर भी मुझूद था वो उस दमागे के वज़ा से जख्वी हो गया था तो इशायत यह वज़ा हो सकते है कि पार्कर इसी बात का बदला चार्टर से ले रहा है और अगो हार्ट को लेकर ही सकून का सांस लेगा इसके बात हमें किया और पार्कर एक साह दिखाय जाती है जहां पर किया पार्कर से कह रही थी कि तुम्हें MI6 के एटर्स को मारना नहीं चाहिए था यह हमारे प्लैन में शामिल नहीं था जिसके बात अब यह दोनों हार्ट की लोकेशन पर जा रही थी दोसी तरह स्टोन भी सिटी टीवी कैमरेस को हैक कर लेती है जिससे उसे किया के बारे में भी पता चल गया था ओधर किया और पार्कर उस बेलोल लोकेशन तक पहुंच आते हैं जिसमें हार्ट AI था वो उसके अंदर पूर्ट गे थी यहां पर तब तक स्टोन भी पहले शूट की में दसी पहुंच जाती है मगर स्टोन को आने में देर हो गई थी क्योंकि इससे पहले स्टोन हार्ट की चोरी को रोक पाती किया ने उसे चुरा कर अपना बायोमेट्रिक उसके अंदर डाल दिया था और अबस किया ही हार्ट को चला सकती थी उसने हार्ट डिवाइस को भी उठा लिया था पाहिट स्टोन और पालकर की लड़ाई हो रही होती है जहां पर पालकर स्टोन को धका देकर नीचे गिराने की कोशिश कर रहा था मगर स्टोन सहारा लेकर लटक चाती है अब पालकर किया को लेकर अपने हलेकॉप्टर में बैटने जा रहा था मगर किया एक रस्टी की सहारे लटकी हुई थी तबी स्टोन ने भी उस रस्टी को पकेर लिया था जिससे किया लटकी हुई थी वो फिर उस रस्टी को भी कार देती है जिससे अब ये दुनों पैया शूट की मदद से रिगिस्ताने इलागे में जाके गिरती है यहाँ परकिया स्टोन को बताती है कि मैंने कम्प्यूटर हैकिंग का काम एक आदमी एजन्स सीखता था और उसने अपने फार्डे के लिए मेरे मॉम डैड को मरबा दिया वो एक ब्हुत बुरा आदमी है जो दुनिया में वो सारे गलत काम करता है मैं बस हार्ड को चुरा कर उसके जरिये उसात्मे के सारे करिناमों को असामने ले लाला चाहती थी और इसलिए मैं पार्कर कर साहा दे रही थी पर मेरे इस काम में लोगों को मारने का मक्सद नहीं था साथ ही वो ये भी बताती है कि पारकर उस हार्ट को लेकर चार्टर को ख़त्म करना चाता है पर स्टोन उसे बताती है कि नहीं जो में उसने खलब बताया है वो चार्टर को ही नहीं बलकि पुरे दुनिया पर ही अपना कंट्रोल करना चाता है इसलिए तो वो हाट के पीछे बढ़ा हुआ है वहाँ पर एक औरत आ जाती है चुह ने अपने गाड़े में बिठाकर वहाँ से ले जाती है यहाँ पर स्टोन त्याके कपड़ों में ट्रेकिंग डिवाइस लगा देती है तब ही रास्ते में पार्कर का एक आदमी आ गया था जो उस औरत को मार देता है जिसकी गाड़े में यह दोनों बैटी हुई थी और उसकी बाकी के आदमियों ने स्टोन पर हमला कर दिया था वो उसे बचते हुए पाने में गोट कही थी तब ही एक चार्टर की मेंबर ने आकर उसे बचा लिया स्टोन अब अपने चार्टर की बोस को किया के बारे में बताती है कि वो कहां पर हैं क्योंकि इसने उसके कपड़ में ट्रेकर जो लगाया था अब जल्दे ही चार्टर की बोस ने अपने खुफ़के टेम तयार कर ली थी ताकि वो पारकर और किया को पकड़ सकी ये चले पनन मारें छाहते। आफ ये खलिट है। हमें क्यांतर की शुषारी, क्या लोगी वी और स्कंध में बाया है। यून पडिया की त्यूंपनिते हैं, बन जानाने क्वाद कारण हमें की लगारा, समझ गई थी कि वो बेगुना लोगों को भी मार रहा है यह सब जाने के पाथ किया चुपकी से सारी सिस्टम में वारस को इंस्टॉल कर देती है और पिर स्टॉल को कॉल करके कहती है कि मैं जानती थी कि तुमने मेरे कपड़ में ट्रेटिंग डिवाइस को लगाया था यहुससाल का रहना को गलत पता कि याने इन्हें बताया था उदर जोड़दार धुमाका होता है जिसमें सारी प्रियमारे चाती है स्टॉल कि एकी सही लोकेशन पर जाने लगती है यह वे कुछ देर के लिए सारी सिस्टम को बंद कर दिया था पार्कर समझ जाता है कि यह स पkar लिया था ह्योग सब पकर लई ना किस टारी थो सारी के अपने मुल्कि लिए क्या और आक्र मुझे मुझे मिला तो चर्फ ँड्रोंग में लेकर कपज़ा कर लूँ केंशा है। Bitte statut के तidän हैं। तुमने भी तो हाट की मिलती ही बेगुना लोगों को भी मारना शुरू कर दिया तब एकिया पारकर से बचकर साइट पर हो जाती है और अब स्टोन और पारगर की लड़ाई होने लगी थी पारकर ने स्टोन को पकर लिया था और यहां उसका काम तमाju स्टोन अपने वोस को कॉल करती है उसने हर्ट को अपने कंट्रोल में कर लिया था तबी दर्वासों को खोल दिया था जिससे सब की जान बेच जाती है हर्ट दुबारा से चार्टर के कंट्रोल में आ जाता है अब हम चार हफ़ते की बाद पसेंग देखते हैं जहाँ पर स्टोन M.A.S.S. के एजर्स के घर पर जाती है और जो मर गए थी उनकी बच्चों को गिफ्स देती है इसकी बाद वो किया से जाकर मिलती है जो जील में थी वो किया को भी चार्ट जोइन करने का कहती है और उसे एक जोकर का कार्ड देती है कुछ दिन के बाद स्टोन और किया एक मिशन पर दिखाए जाती है जहाँ उनकी साथ स्टोन का एजन्ट साथी भी था ये लोग आपस में हसे खुशी बातें करें थे और फैसला करते हैं कि ऐसे ही हम तीनों एक टीम बनकर हमेशा मिशन पर जाया करेंगी पुरायों को रोखने के लिए और इसी के साथ इस फिल्म की कहानी यही पर कहत मुझा